आप सभी का स्वागत है दोस्तों। देखिए, आज की क्लास में हम मैक्स वेबर के सोशल एक्शन यानी सामाजिक क्रिया के बारे में चर्चा करेंगे। ऐसे विद्यार्थी जो UP PGT sociology की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि साथियों UP PGT में आपको एक टॉपिक दे रखा है वेस्टर्न थिंकर का, जिसमें मैक्स वेबर भी इंक्लूड है। अब चाहे हम मैक्स वेबर के सामाजिक क्रिया जिसकी आज हम चर्चा करेंगे उसकी बात करें, या मैक्स वेबर के आदर्श प्रारूप आइडल टाइप की बात करें, या मैक्स वेबर की ब्यूरोक्रेसी नौकरशाही की बात करें, या मैक्स वेबर के धर्म संबंधी विचारों की बात करें, तो साथियों ये सारे के सारे टॉपिक आपके UP PGT के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। काफ़ी सारी ऐसी नई चीज़ें हैं जो आज की क्लास में आपको देखने को मिलेगी, कुछ नया सीखने को मिलेगा, इसीलिए तल्लीन होकर क्लासेज को देखें। साथ ही मैं आपको बताना चाहता हूं कि UP PGT के लिए हमने अपना ऑनलाइन बैच प्रारंभ कर रखा है। अगर आप इंटरेस्टेड हो और हमारी क्लासेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो साथियों सबसे पहले आपको ये मोबाइल नंबर दिखाई दे रहे हैं eight six nine double zero one five seven one zero, direct यहाँ पर कॉल करके जानकारी ले सकते हो। जिसके बाद में यहाँ पर ये दूसरे WhatsApp नंबर है, यहाँ पर आपको केवल अपना नाम और मैसेज लिखना है, ज्वाइन UP PGT आप भेज सकते हो। आपको जो भी एडमिशन का डिटेल्स होगा वो मिल जाएगा और ज़्यादा जानकारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल रखी है। तो साहब ये तो हो गई हमारी कुछ परिचयात्मक बातें। अब मेन मुद्दे पर चर्चा करते हैं। देखिए सबसे पहले हम मैक्स वेबर के बारे में चर्चा करेंगे। दो पांच बातें हैं कि मैक्स वेबर के अगर हम जन्म की बात करें तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हो 21 अप्रैल 1864 को इनका जन्म हुआ था, ठीक है। हालांकि इस तरीके के प्रश्न आपसे नहीं पूछे जाते हैं, फिर भी हो सकता है कि किस्मत खराब हो या किस्मत अच्छी हो और यहाँ पर आपसे पूछ लिया जाए कि मैक्स वेबर का जन्म कब हुआ, तो 21 अप्रैल 1864 को जर्मनी के इरफ्रूट नामक स्थान पर मैक्स वेबर का जन्म हुआ था, ठीक है। जिसके बाद में यहाँ पर इनकी डेथ भी दे रखी है कि 1920 को इनकी डेथ हो गई थी, है ना। फिर देखिए मैक्स वेबर साहब थे वो कानून के विद्यार्थी भी थे, लॉ में भी इनका अच्छा खासा इंटरेस्ट था। जिसके बाद में यूं कहा जाता है कि ये राजनीति शास्त्री भी थे, मतलब राजनीति शास्त्र पॉलिटिकल साइंस के भी विद्यार्थी रहे हैं। जिसके बाद में अर्थशास्त्र में भी इनका इंटरेस्ट था और मेनली समाजशास्त्र जिसकी चर्चा हम आज कर रहे हैं। समाजशास्त्र को मैक्स वेबर में बहुत सारी चीज दी है, ठीक है। मैक्स वेबर के योगदान को समाजशास्त्र में भुलाया नहीं जा सकता। जिसके बाद में साथियों इन्होंने धर्म संबंधी विचारों को भी प्रमुखता से प्रस्तुत किया है। यहां तक समझ में आ गई। फिर देखिए मैक्स वेबर ने समाजशास्त्र को विज्ञान बनाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया और इसीलिए आपको समाजशास्त्र का प्रतिस्थापक जनक बोला जाता है। दोस्तों जो जो कलर मैंने बोल्ड कर रखे हैं, यानी जो जो लाइनें मैंने बोल्ड कर रखी है, वहां से प्रश्न पूछे जाने की प्रबल संभावना है। अब यहां पर एक बात निकल कर आई है, प्रतिस्थापक जनक। देखिए मैं इसको लिख भी देता हूं, प्रतिस्थापक जनक, ठीक है। अब सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि समाजशास्त्र के प्रतिस्थापक जनक की जब हम चर्चा करते हैं तो इसमें प्रतिस्थापक जनक क्या होता है। दोस्तों ये चीज तो आपको पता है कि लगभग 1838 में समाजशास्त्र की सबसे पहले नींव रखी गई थी ऑगस्ट काम्टे द्वारा। तो समाजशास्त्र को स्टार्टिंग टाइम में, यानी समाजशास्त्र को शुरुआत में जिन लोगों ने संरक्षण दिया, समाजशास्त्र के विकास में जिन लोगों ने सहयोग दिया, उन्हें हम प्रतिस्थापक जनक के नाम से जानते हैं। मतलब सिंपल लैंग्वेज में यूं समझ लो कि पहली बार मान लीजिए कोई नया निर्माण होता है, उस निर्माण की जो नींव रखने का काम किया था ना, नींव को मजबूत रखने का काम किया, उन्हें ही हम क्या कहते हैं, प्रतिस्थापक जनक कहते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि केवल और केवल मैक्स वेबर साहब ही प्रतिस्थापक जनक थे, इसके अलावा भी प्रतिस्थापक जनक काफी हुए हैं। जैसे सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम किसी की बात करते हैं तो साथियों सबसे पहले प्रतिस्थापक जनक थे आपके ऑगस्ट काम्टे साहब, ध्यान रखना, जिन्हें फादर ऑफ sociology के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ऑगस्ट काम्टे साहब का जन्म हुआ था सत्रह सौ अट्ठानवे में, ठीक है, और अठारह सौ सत्तावन में इनकी मृत्यु हो गई थी। ये कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी है। अगर मैं देश की चर्चा करता हूं कि ऑगस्ट काम्टे साहब कहां के थे, तो ऑगस्ट काम्टे साहब फ्रांस से संबंध रखते थे। यानी सबसे पहले अगर हम प्रतिस्थापक जनक की चर्चा करें तो जो पहला नाम निकल कर आता है प्रतिस्थापक जनक, जिन्होंने समाजशास्त्र की नींव रखी, समाजशास्त्र को मजबूती प्रदान की, तो वो थे हमारे काम्टे साहब। दोस्तों जिसके बाद में फ्रांस के एक दूसरे व्यक्ति निकल कर आते हैं जिनका नाम था इमाइल दुर्खिम, ठीक है। इमाइल दुर्खिम साहब को भी समाजशास्त्र का प्रतिस्थापक जनक बोला जाता है। इमाइल दुर्खिम साहब का जन्म हुआ था अठारह सौ अट्ठावन में, ठीक है, 1858 में इनका जन्म हो गया था और 1917 में इनकी डेथ हो गई थी। यानी दुर्खिम को भी प्रतिस्थापक जनक बोला जाता है। जिसके बाद में साथियों तीसरे नंबर पे अगर किसी का नाम आता है तो वो थे हमारे हर्बर्ट स्पेंसर साहब, है ना। हर्बर्ट स्पेंसर साहब ब्रिटेन में थे और 1820 में हर्बर्ट स्पेंसर साहब का जन्म हुआ और 1903 में इनकी डेथ हो गई थी। मैं लिख भी देता हूं, हर्बर्ट स्पेंसर साहब ब्रिटेन के थे। दोस्तों चौथे नंबर पे हमारे यहां पर निकल कर आते हैं कार्ल मार्क्स महोदय, मेरे सबसे फेवरेट थिंकर। अगर मैं किसी को पढ़ना ज्यादा पसंद करता हूं तो वो कार्ल मार्क्स साहब हैं। साथियों, कार्ल मार्क्स साहब का जन्म 1818 में हुआ था और अठारह में इनकी डेथ हो गई थी और ये जर्मनी से संबंध रखते थे, ठीक है। कार्ल मार्क्स साहब के बाद में प्रतिस्थापक जनक का नाम आता है मैक्स वेबर, जिनके बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं। दोस्तों, मैक्स वेबर साहब का जनक जन्म 1864 में हुआ था और 1920 में इनकी डेथ हो गई थी और ये भी जर्मनी से संबंध रखते थे। देखिए, मैंने ये आगे पीछे इसलिए रखे हैं कि दो स्टार्टिंग के, सबसे पहले काम्टे साहब और दुर्खिम साहब, ये दोनों फ्रांस के हो गए। प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग में प्रश्न पूछा गया है कि ये जो थिंकर हैं इनके देशों से संबंध स्थापित कीजिए, यानी इस टाइप के प्रश्न आया था। इधर आपका राइट लेफ्ट साइड में सूची फर्स्ट दे दी, ठीक है, और राइट साइड में आपके सूची सेकंड दे दी, और फिर इधर आपके जैसे सबसे पहले यहां पर काम्टे साहब दे दिया, जिसके बाद में दुर्खाइम साहब दे दिया, ठीक है, दुर्खाइम के बाद में स्पेंसर दे दिया, स्पेंसर के बाद में कार्ल मार्क्स दे दिया, और उधर इनके कंट्रियों के नाम दे दिए, जर्मनी दे दिया, फ्रांस दे दिया, ब्रिटेन दे दिया। तो कहा गया था कि ये जो थिंकर हैं इनके कंट्री के साथ सूची को सुमेलित कीजिए। तो यहां पर सबसे पहले याद रखना कि काम्टे साहब थे जो फ्रांस के थे, दुर्खाइम साहब थे वो भी फ्रांस के थे, तीसरे नंबर पर हर्बर्ट स्पेंसर साहब थे जो ब्रिटेन के थे, और कार्ल मार्क्स और मैक्स वेबर साहब थे वो जर्मनी से थे। तो ये पांचों मेनली जो पांच थिंकर, देखिए वैसे तो हमारे sociology में सबसे ज्यादा थिंकरों का योगदान रहता है, बिना थिंकरों के sociology अधूरी है। एक एक लाइन में एक एक थिंकर के विचार रखे हैं, और sociology का मतलब ही यही है कि विभिन्न विचारकों की विभिन्न विचारधारा, है ना। तो यहां पर अगर प्रश्न पूछा जाता है कि प्रतिस्थापक जनक, साथियों ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, यहां पर एक एक लाइन सेलेक्टिव है। क्वेश्चन ये भी पूछा गया है, जैसे आपके चार ऑप्शन दे दिए, सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन दे दिया आपका काम्टे साहब, ठीक है, दूसरा ऑप्शन दे दिया आपके दुर्खाइम साहब, है ना, तीसरा ऑप्शन दे दिया आपके स्पेंसर साहब, ठीक है, और चौथा ऑप्शन दे दिया आपके आंद्रे बेते साहब, ठीक है, आंद्रे बेते दे दिया या आर के मुखर्जी दे दिया, डीपी मुखर्जी दे दिया। आपसे पूछ लिया कि इनमें से sociology के प्रतिस्थापक जनक कौन से नहीं है, तो आंद्रे बेते साहब नहीं है, आर के मुखर्जी और डीपी मुखर्जी साहब नहीं है, ठीक है। इस तरीके से भी प्रश्न आपसे पूछे जाने की प्रबल संभावना है। और फिर देखिए यहां पर किंग्सले डेविस ने मैक्स वेबर को आधुनिक समाजशास्त्र का जनक कहा है। अगर प्रश्न पूछा जाता है कि मैक्स वेबर साहब को आधुनिक समाजशास्त्र का जनक किसने कहा है, तो आधुनिक समाजशास्त्र का जनक कहा है किंग्सले डेविस ने। एक बार मैं ब्रीफ में समझा दूं, यहां से एक प्रश्न जरूर आएगा। मैं इस चीज का विश्वास दिलाता हूं कि सामाजिक क्रिया वाला जो आज हम टॉपिक पढ़ रहे हैं, यहां से प्रश्न पूछे जाने की प्रबल संभावना है। दोस्तों आज की क्लास में हम वेस्टर्न थिंकर मैक्स वेबर साहब की चर्चा कर रहे हैं। मैक्स वेबर साहब का जन्म 1864 में हुआ था जर्मनी के हिरफुट नामक स्थान पर, ठीक है। 1920 में इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। कानून में भी इनका इंटरेस्ट था, यानी कानून के भी विद्यार्थी रहे हैं, जिसके बाद में पॉलिटिकल साइंस में भी इनकी रुचि रही थी।
पॉलिटिकल साइंस के बाद में अर्थशास्त्र से भी ये संबंध रखते हैं। समाजशास्त्र में तो इनका योगदान अतुल्य है, जिसके बाद में धर्म संबंधी इन्होंने विचार व्यक्त किए हैं। और यहाँ पर कि प्रतिस्थापक अगर हम जनकों की बात करते हैं तो मैक्स वेबर का नाम बड़े सम्मान के साथ लिया जाता है। और किंग्सले डेविस साहब ने मैक्स वेबर को आधुनिक समाजशास्त्र का जनक कहा है, फादर ऑफ मॉडर्न sociology. प्रश्न पूछा जाता है किसने कहा कि Max Weber father of modern sociology हैं, तो वो कौन है? आपके किंग्सले डेविस साहब है। उम्मीद करता हूं कि यहां तक इस पेज में जो मैंने आपको बताया है बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देख लीजिए साहब, हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आज की जो हमारी क्लास है उसमें हम सामाजिक क्रिया के बारे में चर्चा करेंगे। पहले मैंने मैक्स वेबर साहब के बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड बताया था। अब देख लीजिए साहब, सामाजिक क्रिया के बारे में देख लेना। ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने सामाजिक क्रिया पहले नहीं पढ़ा है, और मैं विश्वास दिलाता हूं कि अगर इस क्लास को देखा तो बहुत अच्छे तरीके से सोशल एक्शन आपके समझ में आ जाएगा। पहली लाइन पर गौर फरमाना, मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया को समाजशास्त्र की केंद्रीय अध्ययन वस्तु माना है। प्रश्न यहां से बहुत बार पूछा गया है कि समाजशास्त्र के अध्ययन की केंद्रीय वस्तु सामाजिक क्रिया किसने माना है? तो साथियों सामाजिक क्रिया को समाजशास्त्र की केंद्रीय अध्ययन वस्तु माना है मैक्स वेबर साहब ने। ठीक है, आपके अनुसार सामाजिक क्रिया का अध्ययन ही क्या है? समाजशास्त्र है। तो ये प्रश्न तो मेनली मतलब मैं यूं कह सकता हूं कि 99.9% विद्यार्थियों का राइट जाता है कि सामाजिक क्रिया का अध्ययन ही समाजशास्त्र है, ऐसा कौन कहते हैं? तो दोस्तों ऐसा कहते हैं मैक्स वेबर साहब। अब देखिए, बात अगर यहां पर अध्ययन वस्तु की चली है, अगर बात यहां पर विषय वस्तु की चली है, तो मैं विषय वस्तु से संबंधित कुछ बातें हैं जो क्लियर कर देना चाहता हूं, क्योंकि आपके जो UP PGT का सिलेबस है उसमें साथियों ऊपर ही ऊपर एक टॉपिक दे रखा है सब्जेक्ट मैटर ऑफ sociology, यानी समाजशास्त्र की विषय वस्तु। ठीक है, अब समाजशास्त्र की विषय वस्तु के अंतर्गत आप देखना, मैं यहां पर आपको ऊपर ही बता देता हूं। ठीक है, समाजशास्त्र की विषय वस्तु कौन-कौन से व्यक्तियों ने क्या-क्या कहा है, उससे पहले आप ये समझ लीजिए कि आखिर ये जो विषय वस्तु है ना, ये क्या होता है। दोस्तों विषय वस्तु का मतलब होता है कि हमें इस सब्जेक्ट में कौन-कौन सी चीजों का अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि समाजशास्त्र एक नया सब्जेक्ट था। ठीक है, 1838 में समाजशास्त्र की नींव ऑगस्ट काम्टे साहब के द्वारा रखी गई थी।
भाई नया सब्जेक्ट है तो अलग-अलग विचारकों के विचार निकल कर आएंगे। कोई कहता है कि हम समाजशास्त्र में फलानी चीज का अध्ययन करेंगे, कोई कहता है कि समाजशास्त्र में ग्रामीण समाजशास्त्र ले लो, कोई कहता है कि समाजशास्त्र में सामाजिक क्रिया ले लो, कोई कहता है समाजशास्त्र में सामाजिक प्रोसेस ले लो, कोई कहता है कि समाजशास्त्र में सोशल कंट्रोल रख लो। तो मतलब अलग-अलग विचारकों ने अपने अलग-अलग विचार रखे थे कि हम समाजशास्त्र में ये सारी चीजें रख सकते हैं। तो साथियों जो ये विषय वस्तु होता है ना, विषय वस्तु को ही एक तरीके से हम सिलेबस के नाम से जान सकते हैं कि समाजशास्त्र में ऐसी कौन-कौन सी चीजें हैं जो हमें रखनी चाहिए। तो सबसे पहला यहां पर जो निकल कर आता है वो आता है दुर्खिम। ठीक है साथियों, जो दुर्खाइम साहब थे ना, उन्होंने समाजशास्त्र की विषय वस्तु को तीन भागों में बांटा है। ध्यान रखना, दुर्खिम साहब ने समाजशास्त्र की विषय वस्तु को तीन भागों में बांटा है। इनकी साथियों पहली थी सोशल मॉर्फोलॉजी। ध्यान रखना, मैं लिख भी देता हूं। इनकी जो पहली विषय वस्तु थी सोशल मॉर्फोलॉजी। दोस्तों सोशल मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है सामाजिक आकारिकी। मैं हिंदी में लिख लेता हूं। सोशल मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है सामाजिक आकारिकी, है ना। अब देखिए सामाजिक आकारिकी क्या होता है। बहुत बार बहुत सारे विद्यार्थियों का एक कंफ्यूजन क्रिएट हो गया होगा कि दुर्खाइम साहब ने ये तो कह दिया कि हम समाजशास्त्र की विषय वस्तु में सोशल मॉर्फोलॉजी यानी सामाजिक आकारिकी तो रखेंगे, लेकिन व्हाट इज सोशल मॉर्फोलॉजी? साथियों सोशल मॉर्फोलॉजी, सोशल मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है कि आपका जो सोसाइटी होता है ना, आपका जो समाज होता है, समाज पर भौगोलिक पर्यावरण का अध्ययन, भौगोलिक पर्यावरण का प्रभाव पड़ता है और इसी प्रभाव के अध्ययन को हम क्या कहते हैं, सोशल मॉर्फोलॉजी कहते हैं। एक बार फिर सुन लीजिए कि दुर्खिम ने यह कहा था कि समाजशास्त्र की विषय वस्तु में हम सोशल मॉर्फोलॉजी यानी सामाजिक आकार की रखेंगे, जिसका मतलब होता है कि समाज पर भौगोलिक पर्यावरण का प्रभाव पड़ता है और उस प्रभाव का अध्ययन ही क्या कहलाता है, सोशल मॉर्फोलॉजी कहलाता है। साथियों जिसके बाद में सोशल मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है जनसंख्या। ठीक है, समाज की जनसंख्या हो गई, समाज का घनत्व हो गया और समाज का आकार हो गया। इन सब का अध्ययन जब हम समाजशास्त्र के अंतर्गत करते हैं ना, दैट इज सोशल मॉर्फोलॉजी. वही आपका क्या कहलाता है दोस्तों, वही आपका सोशल मॉर्फोलॉजी कहलाता है। तो पहली बात तो दुर्खिम ने क्या कहा था कि हम समाजशास्त्र की विषय वस्तु को तीन भागों में बांटेंगे। पहले नंबर पर हो गया सोशल मॉर्फोलॉजी। साथियों दूसरे नंबर पर दुर्खिम साहब कहते हैं सोशल फिजियोलॉजी। ध्यान रखना, मैं नीचे लिख देता हूं, दूसरे नंबर पर दुर्खिम यूं कहते हैं सोशल फिजियोलॉजी। साथियों फिजियोलॉजी का मतलब होता है सामाजिक रचना। ठीक है, फिजियोलॉजी का मतलब होता है सामाजिक रचना। और साथियों इसे शरीर क्रिया विज्ञान के नाम से भी जानते हैं। ध्यान रखना, इसे हम शरीर क्रिया विज्ञान के नाम से जानते हैं। पहला तो इन्होंने कह दिया सोशल मॉर्फोलॉजी, दूसरे नंबर पर कहा था इन्होंने सोशल फिजियोलॉजी यानी शरीर क्रिया विज्ञान या सामाजिक रचना। अब साथियों इसमें वह सारी चीजें रखी जाएंगी जिनसे समाज का निर्माण होता है। यहां पर साथियों वह सारी चीजें रखी जाएंगी जिनमें समाज का निर्माण होता है, जैसे परिवार, परिवार से समाज का निर्माण होता है, ओके। नैतिकता समाज में जरूरी है, ठीक है, जिसके बाद में धर्म भी समाज में जरूरी है, क्योंकि ये सभी सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने में अपना इंपॉर्टेंट रोल देते हैं। तो फर्स्ट नंबर दुर्खिम में सोशल मॉर्फोलॉजी आ गया, ठीक है, जिसके बाद में सोशल फिजियोलॉजी आ गया, और साथियों तीसरे नंबर पर इन्होंने कहा है जनरल sociology यानी सामान्य समाजशास्त्र, ठीक है। तीसरे नंबर का सब्जेक्ट मैटर कहा है सामान्य समाजशास्त्र, जिसे जनरल sociology कहते हैं। यानी साथियों जनरल sociology में सारी के सारे सोशल प्रोसेस आ गए, सभी की सभी सामाजिक प्रक्रिया आ गई, सामाजिक समूह आ गए, संस्था आ गई और समुदाय आ गए। तो ये बात तीन चीजें बताई है, ध्यान रखना, ऐसा पूछा पूछा भी गया है और बार बार पूछा जाता है कि इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक समाजशास्त्र में जो सब्जेक्ट की विषय वस्तु बताई थी उसको कितने भागों में बांटा है। तो साथियों पहले नंबर पर तो इन्होंने बांटा था सोशल मॉर्फोलॉजी, ठीक है, जिसके बाद में इन्होंने बांटा था सोशल फिजियोलॉजी, सोशल फिजियोलॉजी को सामाजिक रचना बोलते हैं, और तीसरे नंबर पर इन्होंने बांटा था सामान्य समाजशास्त्र, ठीक है। अब ये तो साहब दुर्खिम की बात हो गई, जिसके बाद में मैक्स वेबर ने समाजशास्त्र की विषय वस्तु क्या बताई थी? मैक्स वेबर ने समाजशास्त्र की विषय वस्तु सामाजिक क्रिया बताई थी, ठीक है। मैक्स वेबर का तो हम पढ़ ही रहे हैं, मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया बताई थी। साथियों तीसरे नंबर पर निकल कर आता है गिन्सबर्ग। गिन्सबर्ग ने, ध्यान रखना, गिन्सबर्ग ने समाजशास्त्र की विषय वस्तु को चार भागों में बांटा है। पहले नंबर का सोशल मॉर्फोलॉजी, ठीक है, पहले नंबर का इन्होंने भी सोशल मॉर्फोलॉजी यानी सामाजिक आकार की, दूसरे नंबर का सोशल कंट्रोल, तीसरे नंबर का सोशल प्रोसेस और चौथे नंबर का सोशल पैथोलॉजी यानी सामाजिक व्याधि की। देखिए ये सारी चीजें मैं ऑलरेडी इस चैनल पर मैंने क्लास डाल रखी है, आप पढ़ लेना, ये सारी चीजें मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, क्योंकि यहां पर बताऊंगा तो एक तो जगह कम है, लिखने के लिए जगह कम है। अगर स्पेशल में सब्जेक्ट मैटर ऑफ sociology पढ़ाता, हालांकि मैंने ऑलरेडी ये सारी चीजें बता रखी है, है ना, लेकिन अगर सब्जेक्ट मैटर निकल कर आया है तो बताना भी बहुत जरूरी है, इसीलिए ऑलरेडी बता रखी है। मैं एक बार ब्रीफ में बता देता हूं। दुर्खिम ने समाजशास्त्र की विषय वस्तु को तीन भागों में बांटा है, सोशल मॉर्फोलॉजी, सोशल फिजियोलॉजी और जनरल sociology. मैक्स वेबर ने कहा है कि समाज सामाजिक क्रिया का अध्ययन ही समाजशास्त्र की विषय वस्तु है, जिसके बाद में गिन्सबर्ग ने चार भागों में बांटा है, social morphology, social control, social process और सोशल पैथोलॉजी। यानी साथियों सोशल मॉर्फोलॉजी को सामाजिक आकार की बोला जाता है। सोशल कंट्रोल में क्या होता है कि व्यक्ति के ऊपर नियंत्रण रखा जाए, यानी ऐसी कौन-कौन सी चीजें हैं जिनसे व्यक्ति के ऊपर नियंत्रण रखा जाए और एक व्यवस्था बनाई रखी जा सके, जैसे लोक रीति हो गई, प्रथा हो गई, परंपरा हो गई, रूढ़ी, कानून, धर्म इत्यादि हो गए, ये सोशल कंट्रोल में आते हैं। सोशल प्रोसेस में साथियों सहयोग आ गया, प्रतिस्पर्धा आ गया, संघर्ष आ गया और समायोजन आ गया। जिसके बाद में साथियों सोशल पैथोलॉजी यानी सामाजिक व्याधिकी की भी बात करते हैं। जो गिन्सबर्ग है वो सामाजिक व्याधिकी की बात करते हैं, जिसमें अपराध आ गया, मतलब लूट खसोट, ऐसी चीजें जिनसे समाज में क्या होता है, विखंडन होता है, वो क्या कहलाती है, सामाजिक व्याध की। जिसके बाद में एलेक्स इंकल्स, आपने साथियों एलेक्स इंकल्स का नाम सुन रखा होगा। एलेक्स इंकल्स साहब ने समाजशास्त्र की विषय वस्तु के निर्धारण के तीन पथ बताए थे। एक तो बताया था ऐतिहासिक, अनुभवात्मक और विश्लेषणात्मक, ये तीन पथ बताए थे। ऑलरेडी एक क्लास में मैं इन सब के बारे में चर्चा कर चुका हूं। अब देखिए मेन हमारी मुद्दे की चीज पर आते हैं, ठीक है साथियों। मुद्दा यह है कि मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया को समाजशास्त्र के अध्ययन की केंद्रीय वस्तु माना है। उन्होंने कहा है कि समाजशास्त्र में सामाजिक क्रिया का ही अध्ययन होना चाहिए। फिर देखिए सामाजिक क्रिया के विषय में सबसे पहले अल्फ्रेड मार्शल ने अपने विचार व्यक्त किए थे। अगर ऐसा पूछा जा सकता है कि मैक्स वेबर से भी पहले कोई व्यक्ति था जिसने सामाजिक क्रिया के बारे में अपने विचार व्यक्त किए थे, तो उनका नाम था अल्फ्रेड मार्शल। उन्होंने गतिविधि की अवधारणा को प्रतिपादित किया। साथियों अल्फ्रेड मार्शल ने यह कहा था कि व्यक्ति कोई सी भी एक्टिविटीज करता है, व्यक्ति कोई सी भी गतिविधि करता है ना, वो गतिविधियां सामाजिक क्रिया में शामिल होती है। ऐसा किसने कहा था? अल्फ्रेड मार्शल ने। फिर देखिए इसके बाद पेरेटो, साथियों पेरेटो आपके इटली के थे, उन्होंने विशिष्ट चालकों, ध्यान रखना ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। विशिष्ट चालकों का मतलब होता है अवशेष, ध्यान रखना, मैं लिख भी देता हूं। विशिष्ट चालकों का मतलब होता है अवशेष, है ना। विशिष्ट चालकों का मतलब अवशेष होता है। विशिष्ट चालकों का अवशिष्ट भी होता है। विशिष्ट चालकों का मतलब आपका अवशिष्ट भी होता है, जिसे रेसिड्यूज के नाम से जानते हैं। और भ्रांत तर्कों के संदर्भ में क्रिया की अवधारणा का उल्लेख किया। अब दोस्तों यहां पर यह बात निकल कर आती है, ध्यान रखना, सबसे जो इंपॉर्टेंट बात निकल कर आती है कि पेरेटो, पेरेटो को नाम आपने सुन रखा होगा। पेरेटो ने एक सिद्धांत दिया था, एक तो विशिष्ट चालकों का सिद्धांत, एक उन्होंने सिद्धांत दिया था भ्रांत तर्कों का सिद्धांत, ठीक है। और साथियों ये सारी चीजें आपके सिलेबस में है, है ना, ऐसा पूछा जा सकता है। यहाँ पे बात ये निकल कर आती है कि विशिष्ट चालक यानी रेसिड्यूज और भ्रांत तर्क, इनका मतलब क्या होता है। दोस्तों पेरेटो ने दो प्रकार की क्रियाएं बताई हैं, ध्यान रखना। पेरेटो साहब हैं, मैं लिख भी देता हूं, पेरेटो साहब ने दो प्रकार की क्रिया बताई है। पहली तो क्रिया बताई है उन्होंने तार्किक क्रिया, ध्यान रखना, पहली क्रिया बताई है उन्होंने तार्किक क्रिया और दूसरी क्रिया बताई है उन्होंने अतार्किक क्रिया, ठीक है। अब पेरेटो यूं कहते हैं कि समाजशास्त्र में तार्किक क्रियाओं का अध्ययन नहीं किया जाता, समाजशास्त्र केवल अतार्किक क्रियाओं का अध्ययन करता है। क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखना। आप यूं सोचोगे तार्किक और अतार्किक, कई बार ऐसा कंफ्यूज कर देता है कि भाई कोई अतार्किक की बात क्यों करेगा। बिल्कुल साहब, अतार्किक की बात पेरेटो करता है। पेरेटो यूं कहता है कि तार्किक क्रियाओं का अध्ययन तो गणित और अर्थशास्त्र में किया जाता है, ध्यान रखना। पेरेटो यूं कहता है कि तार्किक क्रियाओं का अध्ययन तो गणित तथा अर्थशास्त्र में किया जाता है, समाजशास्त्र में तो हम अतार्किक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। अब यहां पर समझ में आ गया कि तार्किक क्रियाएं गणित और अर्थशास्त्र, यानी जिनके पीछे तर्क हो, जैसे गणित हो गया। अब साथियों गणित में दो और दो चार होते हैं, ठीक है, दो और दो चार होते हैं, इसको दुनिया के किसी भी कोने में करो तो इनका परिणाम है ना जो चार ही आएगा। तो एक तर्क प्रस्तुत कर सकते हैं कि ऐसा क्यों आया। अर्थशास्त्र में भी कर सकते हैं, लेकिन समाजशास्त्र में हम तार्किक क्रियाओं को काम में नहीं ले सकते। जैसे किसी के संवेग हो गए, है ना, किसी के संवेग हो गए, किसी के मूल्य हो गए, किसी के आदर्श हो गए। अब साहब हम सूर्य की पूजा क्यों करते हैं? क्योंकि हमारे बाप दादा सूर्य की पूजा कर रहे थे। ये कौन सा लॉजिक हुआ? कोई लॉजिक नहीं हुआ। इसीलिए समाजशास्त्र में केवल और केवल अतार्किक क्रियाओं का ही अध्ययन किया जाता है। अब मेन बात ये निकल कर आती है कि विशिष्ट चालक और भ्रांत तर्क होते क्या हैं। तो दोस्तों ये जो विशिष्ट चालक और जो भ्रांत तर्क होते हैं ना, ये आपके अतार्किक क्रियाओं में आते हैं, ध्यान रखना। विशिष्ट चालक और भ्रांत तर्क ये दोनों आपके किसमें आते हैं? अतार्किक क्रियाओं में। दोस्तों ये जो भ्रांत तर्क होता है ना, इसे डेरी डेरिवेशंस के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब ये होते क्या है, मेन बात ये निकल कर आएगी कि विशिष्ट चालक और भ्रांत तर्क होते क्या है। साथियों भ्रांत तर्क का मतलब होता है गलत तर्क देना, यानी हम कोई काम कर रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं और वो गलत है। मैं फिर कहूंगा कि हम कोई काम कर रहे हैं और वह गलत है, लेकिन हमने उसको सही साबित करने के लिए अपना लॉजिक प्रस्तुत कर दिया। जैसे साथियों मैं यहां पर एक उदाहरण देता हूं, तुलसीदास जी की रामायण है जिसमें लिख रखा है, ढोल गंवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़न के अधिकारी। मेरी बात को फिर सुनना, तुलसीदास जी की रामायण में एक बात लिखी हुई है, ढोल गंवार ढोल गंवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़न के अधिकारी। तो साथियों तुलसीदास जी कहते हैं एक तो ढोर, ढोर का मतलब होता है पशु, गंवार का मतलब होता है अनपढ़, शूद्र का मतलब होता है नीची जाति और नारी का मतलब होता है फीमेल। तो साथियों यहां पर तुलसीदास यूं कहते हैं कि ढोल गंवार शूद्र पशु नारी, यानी पशुओं को भी पीटना चाहिए, जो बुद्धिमान नहीं होते, गंवार लोग होते हैं, उनको भी पीटना चाहिए, शूद्र को भी पीटना चाहिए, और जो फीमेल है ना उनको भी पीटना चाहिए। अब एक दिन क्या होता है, एक व्यक्ति है जो अपनी औरत को बेवजह पीटता है, यानी बेवजह पीटता है, कोई वजह नहीं होती, वो उसको मार रहा होता है, पीट रहा होता है। अब कोई व्यक्ति उसके पास आकर कहता है कि भाई आप अपनी पत्नी को क्यों पीट रहे हो? मैं मेरी पत्नी को इसलिए पीट रहा हूं क्योंकि तुलसीदास जी ने लिख रखा है, ढोल गंवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़न के अधिकारी, यानी अपनी बात को सही साबित करने के लिए उसने गलत तर्क प्रस्तुत कर दिया, that is भ्रांत तर्क। दोस्तों वही आपका क्या कहता है, डेरिवेशंस के नाम से जानते हैं, उसे ही हम भ्रांत तर्क के नाम से जानते हैं अपनी बात। और ये सारी अतार्किक क्रियाओं में आती है, इनके पीछे कोई तर्क होता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि तुलसीदास जी ने इसका समर्थन किया था। तुलसीदास जी बहुत बड़े प्रकांड विद्वान थे, रामायण हमारे हिंदू धर्म का बहुत बड़ा ग्रंथ है, इसीलिए मैं अपनी पत्नी को पीट रहा हूं, that is भ्रांत तर्क। वही आपका क्या कहलाता है, भ्रांत तर्क। अब बात आती है साथियों आपकी विशिष्ट चालकों की। अब जैसा कि मैं आपको बता चुका कि अतार्किक क्रिया का अध्ययन समाजशास्त्र की विषय वस्तु है। जैसे अतार्किक क्रियाओं में क्या होता है, अतार्किक क्रियाओं में होता है विश्वास, हम किसी पे विश्वास कर सकते हैं, उसके इमोशनल्स यानी उसकी जो भावनाओं के आधार पर, परंपरा, जितनी भी परंपराएं चली आ रही हैं वो साथियों सारी की सारी क्या होती हैं, अतार्किक होती हैं। जितने भी रीति रिवाज होते हैं वो क्या होते हैं, अतार्किक होते हैं। जितने भी संस्कृति से संबंधित गतिविधियां होती हैं वो सभी की सभी क्या होती हैं, अतार्किक होती हैं। तो साथियों ध्यान रखना, जैसे हम आपने, मैं कहीं मिला, या फिर मान लीजिए कि आपकी नजर में आपका कोई आइडल टीचर है, आपकी नजर में आपका कोई आइडल टीचर है, तो साथियों जैसे आपका कोई आइडल टीचर है और आइडल टीचर को देख के, आइडल टीचर को देख के आपने उसका क्या किया, प्रणाम किया, यानी उसको नमस्कार किया या उसके पैर छुए, तो उस टीचर ने क्या कहा, उस टीचर ने कहा कि आपको मोक्ष प्राप्त होगा। उस टीचर ने कहा कि आपको मोक्ष, भाई होगा या नहीं होगा ये किसी को नहीं पता, ये होगा या नहीं होगा ये किसी को नहीं पता। यही आपकी क्या कहलाती है, यही आपकी अवशिष्ट क्रिया कहलाती है। दोस्तों यही आपकी क्या कहलाती है, अवशिष्ट क्रिया कहलाती है। और इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही हम विशिष्ट चालक या अवशेष चालक के नाम से, रेसिड्यूज के नाम से जानते हैं। ठीक है, भ्रांत तर्क, अपनी बात प्रस्तुत करने के लिए गलत तर्कों का सहारा लेना, और विशिष्ट चालकों का मतलब होता है, विशिष्ट चालक अवशेष या अवशिष्ट का मतलब होता है जिनका कोई ना तो सर होता है ना पैर होता है। जैसे हमने किसी का प्रणाम किया, प्रणाम करने के बाद उसने कहा कि भाई तुझे मोक्ष मिलेगा, ये सभी की क्रिया क्या हो गई, अवशिष्ट क्रिया हो गई, that is residues. तो ये ये कहता है कि इसके बाद में यहां पर पेरेटो ने विशिष्ट चालक और भ्रांत तर्कों के संदर्भ में सामाजिक क्रिया का क्या किया था, प्रयोग किया था। ठीक है, अब देखो साहब, वर्तमान में मैक्स वेबर ने अर्थपूर्ण सामाजिक क्रिया के सिद्धांत को प्रस्तुत किया। अब साथियों वर्तमान में जो मैक्स वेबर साहब है ना, वो अर्थपूर्ण सामाजिक क्रिया की बात करते हैं, यानी क्रिया वही मानी जाती है जिसका कोई मीनिंग हो।
अगर बिना मीनिंग की, बिना अर्थ की जो क्रिया करोगे ना, वो सामाजिक क्रिया नहीं कहलाएगी। ध्यान रखना, वो सामाजिक क्रिया नहीं कहलाएगी, उसमें कोई ना कोई मीनिंग होना बहुत जरूरी है। जबकि जो अल्फ्रेड मार्शल थे ना, उसने कहा कि प्रत्येक गतिविधि क्रिया है। अल्फ्रेड मार्शल तो यूं कहते हैं कि चाहे आप कोई सी भी गतिविधि करो, प्रत्येक गतिविधि आपकी क्या कहलाती है, क्रिया कहलाती है। जबकि वेबर साहब यूं कहते हैं कि अगर कोई मीनिंगफुल गतिविधि है, उसका कोई अर्थ निकलता है ना, वही एक्शन है, बाकी वह सामाजिक क्रिया नहीं हो सकती। अब देखिए परिभाषा पढ़ लेते हैं इसकी। किसी क्रिया को सामाजिक क्रिया तभी कहा जाता है जब इस क्रिया को करने वाला व्यक्ति या व्यक्तियों द्वारा लगाए गए व्यक्तिनिष्ठ अर्थ के कारण यह क्रिया दूसरे व्यक्तियों के व्यवहार द्वारा प्रभावित हो और उसी के अनुसार उसकी गतिविधि क्या होनी चाहिए, निर्धारित होनी चाहिए। दोस्तों यहां पर बहुत अच्छी बात निकल कर आती है। पहली लाइन को समझना कि किसी क्रिया को सामाजिक क्रिया हम तभी कह सकते हैं, ठीक है, जब क्रिया करने वाला व्यक्ति या व्यक्तियों द्वारा व्यक्तिनिष्ठ अर्थ के कारण यह क्रिया दूसरे व्यक्तियों के व्यवहार द्वारा क्या होती है, प्रभावित होती है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है, कई बार ऐसा होता है कि हम क्रिया तो कर लेते हैं, हमारे द्वारा क्रिया तो कर दी जाती है, लेकिन हम जिसके लिए कोई क्रिया कर रहे हैं वह उस अर्थ में उस क्रिया को नहीं लेता है। जैसे, जैसे दोस्तों कई बार क्या होता है, अभी मैं आपको बता देना चाहता हूं, थोड़े दिन पहले की बात है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, यूं कह सकता हूं पांच छह दिन पहले की बात है, कोरोना के ऊपर इमरजेंसी मीटिंग ले रहे थे, ठीक है। अब कोरोना के ऊपर इमरजेंसी मीटिंग ले रहे थे तो उसमें विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्री थे, वहां पर केजरीवाल साहब भी थे। तो पता नहीं केजरीवाल साहब को किस बात पे हंसी आई और केजरी ऐसा लगा कि केजरीवाल साहब मजाक उड़ा रहे हैं। तो साथियों हालांकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्रिया तो की, लेकिन सामने वाला ने उस क्रिया का मजाक बना दिया, तो वह क्रिया नहीं मानी जाएगी। यानी उसका अर्थ, व्यक्ति जिस उद्देश्य में क्रिया करता है उसका इफेक्ट भी उसी उद्देश्य में होना चाहिए, तब जाके वो क्रिया कहलाती है, अदरवाइज वह क्रिया की श्रेणी में नहीं आती। तो यहां पर ध्यान रखना कि उसी के अनुसार गतिविधि निर्धारित हो। यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कोरोना के ऊपर क्रिया कर रहे थे, कोरोना के ऊपर निर्देश दे रहे थे, कोरोना के ऊपर जितने भी गतिविधियां हैं उनके बारे में परिचर्चा कर रहे थे। अब साथियों उसके अकॉर्डिंग अगर वो व्यवहार करते तो वो क्रिया होती, बाकी यहां पर जैसे केजरीवाल ने उसका मजाक उड़ाया तो वह क्रिया में नहीं आएगा। समझ में आ गई बात? इसीलिए दोस्तों क्रिया में एक मीनिंगफुल यानी क्रिया में एक अर्थ होना बहुत जरूरी है। अब देखो साहब, यहां पर और मजेदार चीज देख लीजिए। अगली बात निकल कर आती है, सामाजिक क्रिया की अवधारणा के साथ वेबर ने निर्वचनात्मक समझ को प्रस्तुत किया। क्वेश्चन आएगा, नोट कर देना, सौ का सौ परसेंट प्रश्न पूछा जाएगा आपके UP PGT में। इस बार यह क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सामाजिक क्रिया की अवधारणा में मैक्स वेबर साहब हैं जो किसकी बात करते हैं, निर्वचनात्मक समझ की बात करते हैं मैक्स वेबर साहब।
इंटरपेरेटिव थॉट की बात करते हैं, इंटरपेरेटिव अंडरस्टैंडिंग की बात करते हैं। कौन करते हैं? मैक्स वेबर साहब करते हैं। अब यहां पर बात यह आती है कि व्हाट इज इंटरपेरेटिव अंडरस्टैंडिंग, यानी निर्वचनात्मक समझ आपकी क्या होती है। देखिए साहब, निर्वचनात्मक समझ का मतलब होता है सामाजिक क्रिया को समझ लेना। जैसे दोस्तों कोई सामाजिक क्रिया कर रहा है, है ना, कोई क्रिया कर रहा है और हम उस क्रिया के मतलब को समझ ही नहीं पाए, तो वो निर्वचनात्मक समझ नहीं हुई। मैक्स वेबर साहब यूं कहता है कि सामाजिक क्रिया में निर्वचनात्मक समझ होना बहुत जरूरी है। प्रश्न पूछा जा सकता है, बहुत बार पूछा गया है कि सामाजिक क्रिया में किसकी बात करता है वेबर साहब? साथियों निर्वचनात्मक समझ की बात करता है, इंटरपेरेटिव थॉट की बात करता है, इंटरपेरेटिव अंडरस्टैंडिंग की बात करता है। जैसे व्यक्ति कोई गतिविधि करता है, ठीक है, गतिविधि अपने आप में कुछ नहीं होती, लेकिन साथियों कर्ता के द्वारा उसे क्या दिया जाता है, एक अर्थ दिया जाता है, तो वो सामाजिक क्रिया बन जाती है। जैसे मान लीजिए मैं कोई गतिविधि कर रहा हूं, अब मैं उस गतिविधि का कोई अर्थ ही नहीं दे रहा, यानी गतिविधि का कोई मतलब ही नहीं है, तो वो सामाजिक क्रिया नहीं है। उसका एक प्रॉपर मीनिंग देना भी जरूरी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया कि कोरोना के संकट को लेकर मोदी जी वीडियो कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। अब जब तक मोदी जी उसकी समझ पैदा नहीं करते, ठीक है, जब तक मोदी जी उसको अर्थ नहीं देते, तो मुझे नहीं लगता कि वो एक तरीके से एक तरीके से सामाजिक क्रिया बन सकती थी। इसीलिए निर्वचनात्मक समझ होना जरूरी है। क्रिया कर रहे हैं वो किस बारे में है उसकी जानकारी होना जरूरी है। साथियों इस समझ को जर्मन भाषा में वृष्टैन पद्धति के नाम से जाना जाता है। यह पूछा गया है कि वृष्टैन पद्धति किसने कही थी या वृष्टैन की अवधारणा किसने दी थी, तो साथियों वृष्टैन मैक्स वेबर साहब की एक अवधारणा थी। वृष्टैन का मतलब होता है कि व्यक्ति कोई क्रिया करता है, व्यक्ति कोई काम करता है, ठीक है, उस काम में खुद को ढाल देता है, उस काम में खुद को इंक्लूड कर देता है और इंक्लूड करने के बाद में अपनी समझ पैदा करता है, वही समझ आपकी वृष्टैन पद्धति कहलाती है। ध्यान रखना, प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। यहां पर मैं फिर रिपीट करूंगा कि सामाजिक क्रिया की अवधारणा को वेबर निर्वाचनात्मक समझ के रूप में प्रस्तुत करता है और साथियों इसे ही वो इसे ही हम क्या कहते हैं, वृष्टैन पद्धति कहते हैं। वृष्टैन का मतलब होता है कि जिस माहौल में है उस माहौल में खुद को ढाल लीजिए ताकि वह हमें अच्छे से समझ में आ जाए। इसके माध्यम इसके माध्यम से क्रियाओं के बीच में कार्य कारण विश्लेषण किया जा सकता है। अतः संक्षेप में वृष्टैन समझ, वृष्टैन का मतलब समझ होता है, है ना। संक्षेप में वृष्टैन वह अध्ययन पद्धति है जिसके माध्यम से किसी क्रिया के वास्तविक अर्थ व भाव को समझा जा सके। ध्यान रखना, यह भी आ सकता है कि वृष्टैन का मतलब एक ऐसी पद्धति से होता है, वृष्टैन का मतलब एक ऐसे मेथड से होता है जिसके द्वारा कोई क्रिया की जाती है ना, उसके अर्थ को समझा जाता है, उसके भाव को समझा जाता है, उसकी निर्वचनात्मक समझ को ग्रहण किया जाता है, वही आपका क्या कहलाता है, वृष्टैन कहलाता है। फिर देखिए, निर्वचनात्मक समझ को निर्वचनात्मक समाजशास्त्र भी कहा है वेबर ने। साथियों जो इंटरपेरेटिव थॉट है, इंटरपेरेटिव अंडरस्टैंडिंग है, उसको इंटरपेरेटिव sociology भी कहा है। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, हालांकि ये एग्जांपल आपने भी पढ़ रखा होगा, साथियों एक व्यक्ति था, ठीक है, एक व्यक्ति था और उस व्यक्ति का नाम था रामलाल, ठीक है। रामलाल घर पे कोई भी काम नहीं करता था। तो रामलाल की जो वाइफ थी उसे लड़ती रहती थी, मतलब बार बार उसे विभिन्न तरीके के ताने देती है ना। एक बार क्या हुआ कि द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट हुआ और द्वितीय विश्व युद्ध के समय फौजियों की बहुत ज्यादा जरूरत थी, तो ना कोई रिटर्न एग्जाम होता, कुछ भी नहीं होता, जो भी मिलता उसको फौज में भर्ती कर लेते। तो रामलाल को भी फौज में ले गए। अब रामलाल ठहरा डरपोक आदमी, रामलाल के हाथ में साहब एक तो बंदूक दे दी और उसे मोर्चे पर खड़ा कर दिया, उसे बॉर्डर पर खड़ा कर दिया। और साथियों वहां पर दो अलग अलग टुकड़ियां थी, एक टुकड़ी थी जो उत्तर में तैनात थी, ठीक है, उत्तर के बॉर्डर पर थी, और दूसरी टुकड़ी थी वो दक्षिण के बॉर्डर पर थी। और रामलाल की ड्यूटी थी उत्तर के बॉर्डर पे, है ना। तो क्या होता है कि उत्तर के बॉर्डर पर दुश्मन की सेनाओं ने गोलीबारी करना प्रारंभ कर दिया। तो रामलाल डरपोक तो आदमी था ही, तो साथियों रामलाल क्या करता है कि वहां से भागता भागता दक्षिण की टुकड़ी की तरफ आता है, यानी दक्षिण के बॉर्डर की तरफ आता है। तो जो दक्षिण के बॉर्डर पर जो सैनिक थे ना, दक्षिण के बॉर्डर पे जो सैनिक थे, वो सैनिक यूं सोचते हैं कि रामलाल बहुत बहादुर आदमी है। हालांकि रामलाल भागता तो डर से है, लेकिन रामलाल बहुत बहादुर आदमी है, वो हमें सूचित करने के लिए आया है कि साहब दुश्मनों ने हमला कर लिया है, आप अपनी सेफ्टी खुद कर लीजिए, आप अपनी सेफ्टी खुद कर लीजिए। तो साथियों जो फौजी भागकर आता है ना, ये तो व्यक्तिगत विवेचन है। फौजी जो भागकर आया वो क्यों भागकर आया, ये उसका व्यक्तिनिष्ठ विवेचन है। और दूसरी सीमा पर, दूसरे बॉर्डर पर जो फौजी थे, उन्होंने सोचा कि ये हमें सूचित करने आया है, ये उसकी निर्वचनात्मक समझ थी। ये उन फौजियों की क्या थी, निर्वचनात्मक समझ थी। यानी कार्य कारण संबंध से जुड़ाव माना जाता है, यानी कोई भी कार्य है वो भागकर आया है, उसका संबंध क्या है, उसका कारण क्या हो सकता है, वही आपका क्या कहलाता है, निर्वचनात्मक समझ कहलाता है। ध्यान रखना। तो यहां पर मोटी मोटी बात यूं समझ लीजिए कि वेबर साहब हैं, वेबर साहब निर्वचनात्मक समझ की बात करते हैं, वेस्टर्न वेस्टर्न पत्ती की बात करते हैं, ठीक है। अब देखो साहब, जैसे सामाजिक क्रिया करी, सामाजिक क्रिया का मतलब क्या होता है, सामाजिक क्रिया बराबर यहां पर देखिए, सामाजिक क्रिया मतलब गतिविधि, कोई गतिविधि हो रही है, जैसे वो फौजी वहां पर भागकर आता है और भागकर आने पर हम क्या अर्थ लगा देते हैं, ध्यान रखना वो अर्थ एक मीनिंगफुल होना चाहिए, वो अर्थ मीनिंगफुल होना चाहिए, तो बराबर आपका क्या बन जाता है, बराबर आपकी सामाजिक क्रिया बन जाती है। अब देखिए एक बार मैं फिर ब्रीफ में आपको बता दूं, सबसे पहले सामाजिक क्रिया को समाजशास्त्र के अध्ययन की विषय वस्तु किसने माना था, अध्ययन की वस्तु बनाना था मैक्स वेबर ने। सामाजिक क्रिया का सबसे पहले अध्ययन अल्फ्रेड मार्शल ने किया था। साथियों जो इटली के पेरेटो साहब थे, अल्फ्रेड पेरेटो, उन्होंने विशिष्ट चालक और भ्रांत तर्कों की बात की है, है ना, विशिष्ट चालक और भ्रांत तर्कों की बात की है। मैक्स वेबर सामाजिक क्रिया के अर्थपूर्ण शब्द की व्याख्या करता है, मतलब कहीं ना कहीं मीनिंगफुल की बात करता है, जो मीनिंगफुल होता है वही आपका क्या कहलाता है, सामाजिक क्रिया। निर्वचनात्मक समझ की बात करता है, ठीक है, जिसके बाद में वृष्टेन पत्ती की बात करता है। अब देखो साहब आगे बढ़ते हैं।
और यहां से प्रश्न जरूर पूछा आएगा। दोस्तों सामाजिक क्रिया की विशेषता, ये पूछा जा सकता है कि मैक्स वेबर साहब ने सामाजिक क्रिया की कितनी विशेषताओं का जिक्र किया है। तो यहां पर यह निकल कर आता है कि मैक्स वेबर साहब ने सामाजिक क्रिया की चार विशेषताओं का जिक्र किया है। सबसे पहले तो मैक्स वेबर साहब कहते हैं कि सामाजिक क्रिया दूसरे व्यक्तियों के भूतकाल, जिसके बाद में वर्तकाल, वर्तमान और भविष्य के व्यवहार द्वारा क्या होती है, प्रभावित होती है। अब साहब भूतकाल का मतलब क्या होता है कि जैसे किसी ने कोई गाली दी, हमें 2015 में किसी ने गाली दी और वह व्यक्ति हमें 2021 में मिल गया, तो भूतकाल की गाली का बदला हम 2021 में देंगे, हम भी उसे गाली देना स्टार्ट कर लेंगे। तो ये तो आपका क्या कहलाता है, ये तो भूतकाल द्वारा प्रभावित कहते हैं। दूसरा, वर्तमान में कहीं नारेबाजी हो रही है, ठीक है, नारेबाजी हो रही है। जैसे दोस्तों अभी बंगाल में चुनाव हुए थे, तो हम क्या कर रहे हैं, दूसरे लोगों को देखकर खुद नारेबाजी कर रहे हैं, तो वो क्या हो गई, वर्तमान से प्रभावित हो गई। जैसे हम किसी मंत्री के रैली में शामिल हुए, लोगों ने नारेबाजी की तो हमने भी नारेबाजी की, वो क्या हो गई, वर्तमान हो गई। और भावी, यानी कोई व्यक्ति आईएएस बनना चाहता है भविष्य में और वो अभी आईएएस बनने के लिए अभी से क्रिया करता है, तो वह आपका क्या कहलाता है, भावी व्यवहार द्वारा प्रभावित। तो इतना समझ लीजिए, सामाजिक क्रिया भूतकाल के द्वारा, वर्तमान के द्वारा और भावी व्यवहार द्वारा क्या होती है, प्रभावित होती है। दूसरा, प्रत्येक प्रकार की क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं होती है। दोस्तों कई बार क्या होता है, जड़ और बेजानदार, यानी ऐसे पदार्थ जो जड़ होते हैं, ऐसे जड़ होते हैं, बेजान होते हैं या अमूर्त होते हैं, उनके द्वारा क्रिया होती है ना, वह सामाजिक क्रिया नहीं कहलाती। प्रश्न पूछा जा सकता है कि बिजली कड़कती है, बिजली कड़कती है तो बच्चा डर जाता है, क्या सामाजिक क्रिया है? नहीं, ये सामाजिक क्रिया नहीं है, क्योंकि ये स्वाभाविक है। ये स्वाभाविक है, ऐसा होना, ऐसा होना निश्चित है। बिजली कड़कने पर बच्चा डर गया, सामाजिक क्रिया नहीं कहलाएगी, ध्यान रखना। क्लियर। दूसरे, तीसरे नंबर का, मनुष्य का प्रत्येक प्रकार का संपर्क सामाजिक संपर्क नहीं कहलाता है। जैसे साथियों किसी से कोई टकरा गया और वो टकराने के बाद उन्होंने कोई रिएक्शन नहीं किया, ना एक्शन किया ना रिएक्शन किया, जैसे कहीं कोई जा रहे हैं, टक्कर हो गई, चुपचाप वो उठकर चल दिए, तो वह सामाजिक क्रिया नहीं कहलाएगा। अगर मान लीजिए टक्कर होने के बाद में वो एक दूसरे से लात घूंसे मारते तो वो सामाजिक क्रिया होती है ना। तो इसीलिए मनुष्य का प्रत्येक प्रकार का संपर्क सामाजिक संपर्क नहीं होता। फिर चौथे नंबर का है कि सामाजिक क्रिया न तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक जैसी क्रिया है और न ही उस क्रिया को जो दूसरे व्यक्तियों द्वारा प्रभावित होती है। जैसे दोस्तों आप कहीं जा रहे हैं, ठीक है, आप कहीं जा रहे हैं, रास्ते में हैं और अचानक बारिश आ जाती है, तो लोगों के साथ साथ आपने देखा कि लोगों ने अपने छाते खोल लिए हैं, अपने छाते खोल लिए तो आपने भी क्या किया, अपना छाता खोल लिया। तो आपने क्रिया लोगों को देखकर नहीं की, ऐसा मत समझना कि लोगों को देखकर अनेक व्यक्तियों द्वारा जो क्रिया की उसके अनुसार आपने क्रिया नहीं की, क्योंकि भाई बारिश आ रही है तो भीगोगे तो आप ना, वो व्यक्ति छाता नहीं खोलते तब भी आप खोलते। इसीलिए सामाजिक क्रिया न तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक जैसी क्रिया है, न ही उस क्रिया को कहते हैं जो दूसरे व्यक्तियों द्वारा प्रभावित होती है। क्लियर? यानी दूसरे को हम पढ़ेंगे इस बात से क्या मतलब है, आप थोड़ी पढ़ोगे। तो यहां पर पहली बात कि भूत, वर्तमान और भविष्य के व्यवहार से प्रभावित होती है, प्रत्येक प्रकार की क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं होती, ठीक है। जिसके बाद में मनुष्य का प्रत्येक प्रकार का संपर्क सामाजिक संपर्क नहीं होता, और सामाजिक क्रिया न तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक सी क्रिया है, न ही उस क्रिया को कहते हैं जो दूसरों के द्वारा प्रभावित होती है। अब साहब सबसे इंपॉर्टेंट बात सुनना, सामाजिक क्रिया के प्रकार। दोस्तों मैक्स वेबर साहब ने चार ही तो विशेषता बताई है और इनके चार ही प्रकार बताए। मैं एक फॉर्मूला बताता हूं, वैसे तो ये आपको याद रह भी सकता है, नहीं भी रह सकता। आप केवल एक शब्द याद रख लेना, आर ई ए टी, है ना। आप केवल एक शब्द याद रख लेना, आर ई ए टी। देखिए यहां पर दोस्तों आर का मतलब होता है रैशनल, पहले नंबर का आर का मतलब होता है रैशनल, रैशनल का मतलब होता है तार्किक। जिसके बाद में ई का मतलब होता है एवुलेटिव यानी मूल्यांकनात्मक, ठीक है। जिसके बाद में ए का मतलब होता है अफेक्टिव, अफेक्टिव को इमोशनल भी बोला जाता है ना, तो ए का मतलब, और साथियों यहां पर टी का मतलब होता है ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल का मतलब होता है परंपरागत। तो ऐसा भी पूछा गया है, ध्यान रखना, इनके क्रम भी पूछे गए हैं। मजेदार बात यह है कि एक बार इनके क्रम भी पूछे गए थे, और साथियों क्रम पूछने के चक्कर में आरपीएससी जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हुआ था ना, आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर का, उसमें इनका ऑर्डर ही पूछ लिया कि सबसे पहले कौन सी क्रिया है। तो साथियों सबसे पहले आर लिख दीजिए, है ना, सबसे पहले आर लिख दिया, आर का मतलब होता है रैशनल यानी तार्किक क्रिया। जिसके बाद में ई लिख दीजिए एवुलेटिव, एवुलेटिव का मतलब होता है मूल्यांकनात्मक। जिसके बाद में साथियों ए लिख दीजिए अफेक्टिव, और चौथे नंबर पर होता है ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल का मतलब होता है परंपरागत। तो आप इतना याद कर लीजिए R E A T, R E A T, ये इन्होंने चार प्रकार दिया है। पहला है रैशनल, फिर है एवुलेटिव, फिर है अफेक्टिव और फिर है ट्रेडिशनल। अब देखिए तार्किक क्रिया क्या होती है। वे क्रियाएं जिनको चयनकर्ता सोच समझकर योजनाबद्ध रूप से साधन व लक्ष्यों को ध्यान में रखकर, जैसे आईएएस की तैयारी करता है। अब साथियों आईएएस की तैयारी करेगा तो कोई विद्यार्थी पूरी प्लानिंग करेगा कि कौन कौन सी किताब चाहिए, कितने घंटे पढ़ना है, क्या संसाधन होंगे। तो यानी ये सारी चीजें जो सोच समझकर योजनाबद्ध तरीके से की जाती है वो कहलाती है तार्किक क्रिया, है ना। जिसके बाद में मूल्यांकनात्मक यानी एवुलेटिव, वे क्रियाएं जो नैतिक, धार्मिक, कलात्मक आदर्श आधार पर की जाती है वो कहलाती है मूल्यांकनात्मक। साथियों ये जो मूल्यांकनात्मक होती है ना, इनमें तर्क होना जरूरी नहीं है। जैसे साथियों पहले हमारे महिलाएं सती हो जाती थी, उनका हस्बैंड मर गया तो खुद भी मर गई, क्यों? क्योंकि साथियों वो नैतिकता से जुड़ी रहती थी, वो धार्मिकता से जुड़ी रहती थी, वो एक आदर्शात्मक जुड़ी रहती थी। जैसे कोई जहाज है, जहाज में कोई कप्तान है, जहाज को चलाने वाला कप्तान कहलाता है। जहाज डूब गया तो कप्तान यूं कहेगा कि मेरे सवारी डूब गए तो मैं जिंदा होकर क्या करूंगा। तो साथियों जहाज भी, जहाज के साथ साथ वो भी डूब गया।
इसमें किसी का तर्क काम नहीं आता कि भाई साहब जहाज डूबा तो तुम बच सकते थे, नहीं, मैं अपने मूल्यांकन, मैं अपने मूल्यों पर था, ठीक है। तो सती होना और जहाज के साथ साथ कप्तान का डूबना, ये पूछा गया है प्रश्न कि जहाज के साथ कप्तान डूबता है तो कौन सी क्रिया कहलाती है, मूल्यांकनात्मक एवोल्यूटिव एक्शन कहलाता है, ठीक है। जिसके बाद में साथियों तीसरे नंबर पर होता है भावनात्मक या संवेगात्मक, क्रोध प्रेम से वशीभूत होकर। जैसे साथियों ध्यान रखना, प्रश्न ये पूछा गया था कि क्रिकेट मैच चल रहा है और क्रिकेट मैच चल रहा है और कोई खिलाड़ी को गलत आउट दे दिया, एम्पायर ने कोई खिलाड़ी को गलत आउट दे दिया तो खिलाड़ी ने एम्पायर से गाली गलौज करने लग गया, कौन सी क्रिया कहलाएगी? वो भावनात्मक और संवेगात्मक। क्यों? क्रोध और प्रेम में की जाती है, भावनात्मक और संवेगात्मक, that is affective और इमोशनल। साथियों चौथे नंबर की है परंपरागत, वे क्रियाएं जो प्रथा परंपरा इत्यादि से प्राचीन काल से चली आ रही है। जैसे मैं देखता हूं हमारे गांव में, मैं तो ग्रामीण परिवेश से संबंध रखता हूं, कार्तिक के महीने में सुबह सुबह लड़कियां नहाने के लिए जाती हैं। अब सर्दियों में उनको क्या मिलेगा यार, हमारे, मेरा दुर्भाग्य है, उसको सौभाग्य भी मान सकते हो कि हमारे घर के पास ही मंदिर है, ठीक है, और वहीं पर पानी का हेडपंप है। तो मैं देखता हूं, अब तो नहीं लेकिन पांच सात साल पहले गांव से, गांव के बाहर है हमारा, छोर पर मकान है, तो साथियों चालीस पचास लड़कियां सुबह सुबह चार बजे गाने गाने के साथ फूर्ता के साथ आती हैं और पता नहीं मतलब नहाना, कार्तिक नहाना, उनको कार्तिक कार्तिक के महीने में वो स्नान करती हैं सुबह सुबह, पता नहीं कितने दिन चलता है, तो वो क्यों करती है पता ही नहीं है, ये चली आ रही है, हमारी माँ ने किया था, हमारी नानी ऐसा करती थी, दादी ऐसा करती थी, तो हम कर रही हैं, मतलब परंपरा ट्रेडिशनल से, से जुड़ी हुई रहती है, तो इन्हें क्या कहते हैं, परंपरागत क्रियाएं कहते हैं। तो साथियों पहले नंबर पर होती है तार्किक क्रिया, दूसरे नंबर पर एवोल्यूटिव क्रिया, तीसरे नंबर पर होती है भावनात्मक या संवेगात्मक क्रिया, और चौथे नंबर पर होती है परंपरागत क्रिया। ध्यान रखना, ये फॉर्मूला जरूर याद करने ना, आर ई ए टी। मेरे से प्रश्न गलत हो गया था, मेरे से प्रश्न गलत हो गया था, इन्होंने क्रम पूछ लिया था और मैं क्रम को सही तरीके से सेट नहीं कर पाया। पहले नंबर पर रैशनल, एवोल्यूटिव, अफेक्टिव और ट्रेडिशनल, ठीक है, चार प्रकार की क्रिया बताई है और चार प्रकार की विशेषता मैक्स वेबर साहब ने बताई है। जिसके बाद में देख लो साहब, सामाजिक क्रिया को समझने के लिए मैक्स वेबर साहब ने दो विधि बताई है कि सामाजिक क्रिया को हम कैसे समझे कि कौन सी क्रिया किस प्रकार की है। तो साथियों इन्होंने पहली विधि बताई है रैशनल मेथड्स और दूसरी बताई है इमोशनल मेथड्स। पहले नंबर की जो इन्होंने विधि बताई है, पहले नंबर की विधि है रैशनल मेथड्स और दूसरे नंबर की है इमोशनल मेथड्स। देखिए फिर रैशनल में दो, दो इनको दो भागों में बांटा है, रैशनल को भी दो भागों में बांटा है। पहला है लॉजिकल मेथड्स और दूसरा है मैथमेटिकल मेथड। यानी एक तो होती है तर्काश्रित विधि और दूसरा होता है गणित गणिताश्रित विधि, यानी जो तर्क पर आधारित होती है, जिसमें किसी भी न किसी प्रकार का कोई ना कोई लॉजिक छुपा रहता है। तो साथियों वो आपकी क्या कहलाती है, तर्काश्रित, यानी जिसमें बुद्धि का सहारा लिया जाता है, यानी जो कहीं ना कहीं तर्क पर आश्रित है, वो तो हो गई आपकी तर्काश्रित। दूसरी होती है साथियों गणिताश्रित, यानी गणित में जैसे दो प्लस दो चार होते हैं, तो ये होती है गणिताश्रित, है ना। तो एक तो होती है तर्काश्रित जिसमें लॉजिक दिया जाता है, और एक होती है गणिताश्रित। ये दोनों को दोनों किस पे होती हैं? ये साथियों बुद्धि पर, बुद्धि पर डिपेंड करती है, इन्हें बौद्धिक विधि कहते हैं। साथियों दूसरी होती है प्रत्यक्ष अवलोकन और व्याख्यात्मक। प्रत्यक्ष अवलोकन का मतलब होता है कि ऐसी क्रिया जिसको हम डायरेक्ट ऑब्जर्व करते हैं, डायरेक्ट हम उसे देखते हैं और देखने के बाद में हम समझते हैं कि ये कौन सी विधि है, ठीक है, ये आपकी कहलाएगी अवलोकन। व्याख्यात्मक का होता है, व्याख्यात्मक में कार्य और कारण जितने भी संबंध है, जैसे कोई व्यक्ति मेहनत कर रहा है, अब वो मेहनत क्यों कर रहा है? वो सफल होने के लिए मेहनत कर रहा है, एक आईएएस ऑफिसर बनने के लिए मेहनत कर रहा है, तो हम पूरी की पूरी व्याख्या कर देंगे, ये कहलाता है व्याख्यात्मक विधि। तो यहां पर जो मैक्स वेबर साहब हैं उन्होंने सामाजिक क्रिया को समझने के लिए दो विधि, एक होती है बौद्धिक विधि, एक होती है भावनात्मक विधि। देखिए एक बार मैं फिर इसको रिमाइंडर कर देता हूं। सबसे लास्ट में हमने पढ़ा कि सामाजिक क्रिया को समझने के लिए दो विधियां बताई हैं, ठीक है, पहली है बौद्धिक, दूसरी है भावनात्मक। दोनों को दो दो भागों में बांटा है, बौद्धिक को दो भागों में बांटा है, तर्काश्रित और गणिताश्रित, और भावा, भावात्मक है उसको भी दो भागों में बांटा है, ठीक है। जिसके बाद में साथियों मैक्स वेबर साहब ने सामाजिक क्रिया के चार प्रकार बताए हैं, आर ई ए टी याद रख लेना, रैशनल, एवोल्यूटिव, अफेक्टिव और ट्रेडिशनल्स, है ना। जिसके बाद में इसने चार विशेषता बताई है कि सामाजिक क्रिया भूत, वर्तमान और भावी व्यवहार से प्रभावित होती है। सभी प्रकार की क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं होती, सभी प्रकार के संपर्क सामाजिक संपर्क नहीं होते, और सामाजिक क्रिया न तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक सी क्रिया है और न ही उस क्रिया को कहते हैं जो दूसरों के द्वारा प्रभावित होती है। जिसके बाद में साथियों सामाजिक क्रिया की कुछ और निर्वचनात्मक समझ की बात करता है, वर्स्टेन मेथड्स की बात करता है, और साथियों गतिविधि के बाद में कहीं ना कहीं वह एक मीनिंग्स यानी वह एक अर्थ की बात करता है। और मैक्स वेबर साहब यूं कहता है कि समाजशास्त्र के अध्ययन की विषय वस्तु, और वो भी केंद्रीय विषय वस्तु कौन होनी चाहिए, सामाजिक क्रिया होनी चाहिए। जिसके बाद में मैक्स वेबर के बारे में मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। और यहां से एक या दो प्रश्न, मैं फिर कहूंगा मैक्स वेबर आपके UP PGT वालों आपकी परीक्षा होने वाली है, एक या दो प्रश्न आपसे हंड्रेड वन परसेंट यहां से पूछे जाएंगे, इसीलिए अच्छे से आप पढ़ें। सीटें आपकी खूब सारी हैं, देखिए हमारे राजस्थान में तो बहुत कम सीटें आती हैं, आपकी खूब सारी हैं। दूसरा पीजीटी का बैच स्टार्ट होने वाला है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डायरेक्ट कॉल कर सकते हो छियासी नौ सौ पंद्रह सात सौ दस, ठीक है, यहां पर डायरेक्ट कॉल कर सकते हो और बरखा कुमारी आपसे बात करेगी। जिसके बाद में ये मेरे दूसरे WhatsApp नंबर है double nine eight three six zero one four double one, यहाँ पर आपको अपना नाम और join UP PGT, join UP PGT लिखकर मैसेज कर देना है। तो साथियों यहाँ पर भी आपको डिटेल्स भेज दी जाएगी। ज्यादा डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, केवल लिमिटेड सीट है, जो मेरा लिमिटेड सीटों का आंकड़ा है पचास स्टूडेंट का, जैसे ही वो पूरा हो जाएगा फिर हम एडमिशन लेना बंद कर देंगे। उम्मीद करता हूं कि समझ में आया, वीडियो समझ में आया और तो इसको लाइक करें, शेयर करें और अपने विचार जरूर रखें। बाकी मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं और कोरोना समय में खुद के और खुद के परिवार को सुरक्षित रखें। Thank you.